हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? अब आपको सामाजिक ज्ञान का पांचवा पाठ करवाया जा रहा है। इसके लिए सबसे पहले आपको वीडियो दिखाई जाएगी, जिसे आप ध्यान से समझेंगे, सुनेंगे।
बच्चों, चलो हम अपनी पृथ्वी पर फैले महासागरों के बारे में विस्तार से जानें। जैसे कि हमने पाठ दो में भी पढ़ा था कि महाद्वीपों के चारों ओर खारे पानी के फैलाव को महासागर कहते हैं। महासागर हमारी पृथ्वी के सबसे बड़े जल भंडार हैं। पृथ्वी का लगभग दो तिहाई भाग महासागरों से ढका है। इसी कारण अंतरिक्ष से हमारी पृथ्वी नीली गेंद की तरह दिखाई देती है। पृथ्वी के महाद्वीप पृथ्वी के जल भंडार को पाँच महासागरों प्रशांत, अटलांटिक, हिंद, दक्षिणी और आर्कटिक महासागरों में बांटते हैं। सागर या समुद्र महासागर का वह पानी है जो महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों को छूता है। उदाहरण के लिए हिंद महासागर का पानी जो भारत के पश्चिमी तट से मिलता है, अरब सागर कहलाता है। इसी तरह कैरेबियन सागर अटलांटिक महासागर का वह पानी है जो मध्य और दक्षिण अमेरिका के तट को छूता है। महासागर पृथ्वी के मौसम और जलवायु के निर्धारण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जब सूर्य महासागर पर चमकता है तो लाखों लीटर जल वाष्पीकृत होकर बादल बन जाता है। यह जल पृथ्वी पर वापस वर्षा या बर्फ के रूप में गिरता है। नदियाँ पानी को वापस सागर में ले जाती हैं। इसी तरह जल चक्र का निर्माण होता है। महासागर जल में रहने वाले जीवों और वनस्पति का विशाल भंडार है। संसार के सबसे प्राचीन जीव, सबसे छोटे जीव व सबसे बड़े जीव महासागर में रहते हैं। ये ब्लू व्हेल है जो संसार का सबसे बड़ा जीव है। यह संसार का सबसे छोटा जीव प्लैंकटन है। नमक जो हमारे खाने व हमारे शरीर का भी भाग है, वह हमें महासागरों से मिलता है। खारे पानी में लगभग तीन प्रतिशत सामान्य नमक होता है। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में नमक पर टैक्स लगाने पर गांधी जी ने उसके विरोध में गुजरात में डांडी तक यात्रा की और नमक बनाया। विश्व के पेट्रोलियम का पांचवा भाग समुद्र के नीचे बनाए कुओं से प्राप्त होता है। भारत का सबसे बड़ा तेल क्षेत्र अरब सागर में है। महासागर से प्राप्त मछली, झींगा आदि सागरीय जीव पोषक भोजन के प्रमुख स्रोत हैं।
बच्चों, नदियाँ जाकर समुद्र से मिल जाती हैं, परंतु अब मानव इन नदियों को दूषित कर रहे हैं। कारखानों से कई जहरीले पदार्थ नदी में बहा दिए जाते हैं। नदियों का पानी जहरीला होता जा रहा है। हमारे खेतों के कई सारे कीटनाशक रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल हो रहे हैं। जब बारिश होती है तो ये जहरीले कीटनाशक पदार्थ नदियों में मिल जाते हैं और आखिर में ये नदियाँ सागर में मिलकर उन्हें भी प्रदूषित करती हैं। तेल के टैंकर नामक जहाज़ जो तेल लेकर दूसरे देशों में आते जाते हैं, वो कभी-कभी दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं और उनका तेल पानी के ऊपर फैल जाता है। इससे समुद्री पक्षियों के पंख चिपक जाते हैं। मछलियाँ तथा अन्य जीव दम घुटने से मर जाते हैं। बच्चों, हमें अपने वातावरण की रक्षा के लिए प्रदूषण को नियंत्रण करना ही होगा। चलिए अब हम आगे इस महासागरों की दुनिया की सैर करें।
तो कैसा लगा यहाँ तक पाठ आपको वीडियो द्वारा? अब आपको यहाँ तक पाठ में आए मुख्य बिंदु पढ़ने के लिए दिए जा रहे हैं, जिसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे तथा उन्हें अपनी कॉपी में लिखकर याद जरूर करेंगे। चलो बच्चों, अब आपको सात महाद्वीपों की कुछ विशेषताएँ समझाई जा रही हैं वीडियो द्वारा, जिसे आप ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे।
दुनिया की कुछ आश्चर्यजनक बातें। पृथ्वी का सबसे गहरा स्थान प्रशांत महासागर में मैरियाना खाई है। यह 11 किलोमीटर से अधिक गहरी है। विशाल ब्लू व्हेल क्रील नामक छोटे जंतुओं को खाता है। एक ब्लू व्हेल एक दिन में 4000 किलोग्राम तक क्रील खाता है। हमलावर से बचने के लिए स्टारफिश अपने कुछ अंग छोड़ जाती है। सभी स्टारफिश पर नए अंग उग जाते हैं। अब हम महाद्वीपों की प्राकृतिक खूबियाँ जानेंगे। दक्षिण अमेरिका सबसे लंबी पर्वतमाला एंडीज पर्वतमाला इसी महाद्वीप में है। यहाँ पर एक अनोखा जानवर आर्माडिला भी पाया जाता है। अमेजन बेसिन संसार का सबसे बड़ा सदाबहार वन वो यहीं दक्षिण अमेरिका में स्थित है। यूरोप यूरोप महाद्वीप में रेनडियर नामक जानवर पाया जाता है। संसार की सबसे गहरी गुफा यूरोप में फ्रांस में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, यह महाद्वीप केवल दो देशों से बना हुआ है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। यहाँ पर कंगारू और कोआला जैसे अनूठे जानवर पाए जाते हैं। अंटार्कटिका, यह पृथ्वी की सबसे ठंडी जगह है। यहाँ लोग नहीं रहते हैं। संसार के ताज़े पानी का दो तिहाई हिस्सा तैरते हुए बर्फ के रूप में यहाँ पर जमा हुआ है। यहाँ केवल पेंगुइन रहते हैं।
एशिया महाद्वीप विश्व में सबसे ऊँची चोटी एवरेस्ट है, जो एशिया महाद्वीप के नेपाल में स्थित है। यह समुद्र तल से 8,848 मीटर ऊँची है। बंगाल की खाड़ी विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी इसी महाद्वीप में है। इस महाद्वीप में बाघ और पांडा पाए जाते हैं। अफ्रीका महाद्वीप अफ्रीका में शेर, हाथी, जिराफ, पहाड़ी गोरिल्ला और जेब्रा पाए जाते हैं। संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी भी इसी महाद्वीप में है। इसकी लंबाई 6675 किलोमीटर है। संसार का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा रेगिस्तान इसी महाद्वीप में है। उत्तरी अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे ऊँचा पर्वत मोनाकिचा पर्वत है। यह पृथ्वी का सबसे ऊँचा पर्वत है। यह आधा समुद्र में डूबा हुआ है। इस महाद्वीप में शक्तिशाली जानवर गवल भी पाया जाता है।
तो बच्चों, कैसा लगा वीडियो द्वारा महाद्वीपों की विशेषता जानकर? अब आपको महाद्वीपों की विशेषता पढ़ने के लिए दी जा रही है, जिसे आप ध्यान से पढ़ेंगे और उन्हें अपनी कॉपी में लिखकर याद करेंगे। वाह, लगता है आपको तो पाठ बहुत अच्छे से समझ आ गया है। चलो चेक करते हैं आपकी नॉलेज। आपकी नॉलेज चेक करने के लिए आपको कुछ वर्कशीट्स दी जा रही हैं, जिन्हें आप कॉपी में करेंगे और विद्यालय खुलने पर अपने टीचर से ज़रूर चेक करवाएँगे। ओके, बाय बाय बच्चों।